Hello friends, Radhe Radhe, welcome to my channel. आज मैं आपको मोबाइल फ़ोन का कवर बैग बना के ऊन से बना के बताती हूँ। इसके लिए सबसे पहले मैंने दस नंबर की सिलाई पे फोर्टी सिक्स फंदे डाले। ब्लैक कलर मैं दो कलर से बना रही हूँ, ब्लैक कलर और क्रीम कलर। तो ब्लैक ब्लैक कलर से मैंने फोर्टी सिक्स फंदे डाले और पहली सिलाई मैं सीधी सीधी बनाऊंगी। इस तरह से पूरी सिलाई सीधी सीधी बना के कंप्लीट कर लूँगी और उल्टी सिलाई को मैं उल्टा उल्टा बनाऊंगी। ये मेरी उल्टी सिलाई है, इसको भी मैं कंप्लीट कर लूँगी। अब हम सीधी सिलाई पे फिर आ गए। इसमें हम अपना नेक्स्ट कलर लग, दूसरा कलर लगाएंगे। इसके लिए मैंने क्रीम कलर लिया है। सबसे पहले क्रीम कलर से मैं तीन फंदे सीधे सीधे बनाती हूँ। अपने दूसरे वूल को ऐसे सेट करते हुए तीन फंदे सीधे सीधे बना लिए। अब हम ये जो हमारा बीच का पोर हिस्सा है, इसमें से दो फंदे के बाद हम इस तरह से डबल रैप करते हुए फंदा लेंगे इस तरह से। फिर हम दो फंदे बनाएंगे सीधे सीधे क्रीम कलर से ही। इस तरह दो फंदे लिए। अब हम फिर वही दो आ, दो छोड़ते हुए फिर हम उसमें डबल रैप करते हुए फिर फंदा ले लेंगे। इस तरह से फिर दो फंदे बनाएंगे सीधे सीधे। फिर हम बीच के हिस्से से दो धागे छोड़ते हुए इस तरह से बीच में से डबल रैप करते हुए निकालेंगे। फिर वही दो फंदे सीधे सीधे बनाएंगे। यही करते हुए हम अपनी पूरी सिलाई बना लेंगे। ये हमारी पूरी सिलाई हो गई। इस तरह से हम अपनी पूरी सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। इस तरह से फिर हमने डबल रैप करते हुए फंदे लिए, फिर बीच से हम डबल रैप करते हुए फंदे लेंगे, फिर दो फंदे सीधे बनाएंगे, फिर हम इस तरह से फिर दो इस तरह दो बार उधेड़ मतलब नीचे से दो बार ले लेने के बाद इस तरह से लेंगे। फिर से दो फंदे, इसी तरह हम अपनी सिलाई को पूरा करते जाएंगे और लास्ट के तीन फंदे हम सीधे सीधे ले लेंगे। उल्टी सिलाई पे हम तीन फंदे सीधे लिए और जो डबल रैप किया हुआ फंदा था उसको उतार लेंगे, बुनेंगे नहीं उसको। फिर दो फंदे लिए और जो रैप वाला फंदा उसको उतार लिया। फिर दो फंदे उल्टे उल्टे लिए और रैप वाला फंदा उतार लिया। इस तरह से हम ये अपनी उल्टी सिलाई को पूरा करते जाएंगे। हम एक दो सिलाइयों को एक ही कलर से बनाएंगे, दो दो सलाइयाँ एक कलर से बनाएंगे। इस तरह हमारी चार सलाइयाँ का ये डिज़ाइन है। अब हम ब्लैक कलर लगाएंगे। इसके लिए हमने सबसे पहले दो फंदे सीधे सीधे लिए और फिर हम दो फंदों का एक करेंगे। इस तरह से दो फंदों का एक किया। अब इसी फंदे को उठा लेंगे और फिर से दो फंदे सीधे सीधे एक बनाएंगे, दो का एक। इस तरह से हमारा डिज़ाइन बनके तैयार होगा। फिर हम दो फंदों का एक करेंगे, इसी में से फंदे को उठा लेंगे और फिर से हम दो फंदे का एक करेंगे। फिर हम दो फंदे का एक करेंगे। यही करते हुए फिर से फंदे को उठाएंगे और फिर दो फंदे का एक कर देंगे इस तरह से। फिर हम दो फंदे का एक करेंगे, फिर फंदे को उठा लेंगे और फिर से हम दो फंदे का एक करेंगे। इस तरह से करते हुए हम अपनी पूरी सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। अब हम उल्टी सिलाई पे आ गए। उल्टी सिलाई पे पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बनेगी ब्लैक कलर से। ये हमारी दो कलर से हमने वाइट कलर क्रीम कलर से बनाया और दो सिलाई हमने ब्लैक कलर से बनाई। ये चार सिलाई का हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो गया। अभी डिज़ाइन फिर से रिपीट वही होगा। ये चार सिलाइयों का डिज़ाइन है। फिर से हम वही तीन फंदे लेंगे और फिर बीच में लेके डबल रैप कर देंगे उसको, फंदे को डबल रैप करते हुए ऐसे। फिर से दो फंदे सीधे सीधे लेंगे, फिर से बीच में डबल रैप करते हुए दो फंदे लेंगे, फिर से दो फंदे लेंगे। वही जैसे हमने पहले किया था वही डिज़ाइन पूरा रिपीट हो जाएगा।
हम क्रीम कलर से तीन फंदे पहले शुरू में सीधे सीधे बनाते हैं और ब्लैक कलर से हम दो फंदे शुरू में बनाते हैं और लास्ट में दूर बनाते हैं। इस तरह से हमारा बस इतना सा ही फ़र्क होता है कि शुरू के फंदे हम क्रीम कलर से तीन बनाते हैं और ब्लैक कलर से दो बनाते हैं। इसी तरह हम अपना पूरा डिज़ाइन बनाते जाएंगे। उल्टी सिलाई पे वही दो फंदे उल्टे लेके तीसरा फंदा रैप किया हुआ उतार लिया, फिर दो फंदे उल्टे लिए, तीसरा फंदा उतार लिया, फिर दो फंदे उल्टे लिए, तीसरा फंदा उतार लिया, फिर दो फंदे उल्टे लिए, तीसरा फंदा उतार लिया। इसी तरह करते हुए हम अपनी सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। ये हमारी ब्लैक कलर से दो फंदे का एक किया, फिर उसी फंदे को उठाया और फिर दो का एक कर और उल्टी सिलाई को पूरा उल्टा उल्टा बना लिया। अभी वाइट कलर से हमारी डिज़ाइन डल रही है। वाइट कलर से वही दो दो फंदे सीधे सीधे बनाए, एक फंदा बीच से निकाल के डबल रैप करके लिया, फिर दो फंदे सीधे सीधे बनाए, एक फंदा बीच में से निकाल के डबल रैप करते हुए ले लिया। इसी तरह से हम अपनी पूरी सिलाई को कंप्लीट कर लेंगे। लास्ट के तीन फंदे सीधे सीधे बना लिए। उल्टी सिलाई पे वही एक दो फन, तीन फंदे शुरू के लिए और एक फंदा उतार के लिया, फिर दो फंदे लिए, एक फंदा उतार के लिया, फिर इसी तरह से ये फंदा उतार के लिया, फिर दो फंदे उल्टे उल्टे बनाए, फिर एक फंदा उतार के लिया। इसी तरह से हमारी पूरी सिलाई कंप्लीट हो जाएगी। अब हम फिर से ब्लैक कलर लगाएंगे। दो दो सिलाइयों का, दो दो सिलाई पे हम दोनों कलर की बनाएंगे। फिर दो का एक किया, दो फंदे लेके फिर दो का एक किया और फिर उसी में से फंदे को उठा के फिर से दो का एक कर दिया, फिर से दो दो फंदों का एक किया, फिर उसी में से फंदे को उठा के फिर से दो का एक कर दिया। इस तरह से हमारी डिजाइन बनती जा रही है।
दो फंदों का एक फंदा किया, फिर उसी में से एक फंदा उठाया, फिर दो फंदों का एक फंदा कर दिया। इसी तरह पूरी पूरा हमने अपना डिज़ाइन बना लिया। हमने मोबाइल को भी रख के देख लिया, हमारी लेंथ मोबाइल के बराबर की हो गई है। और अब हम इसमें छः सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बनाएंगे। मतलब आ, सीधी सिलाई, उल्टी सिलाई, सीधी सिलाई, उल्ट और उल्टी सिलाई, इस तरह छठवीं सिलाई पे हम अपने फंदों को घटा देंगे। इस तरह से हम अपने मोबाइल को रख के देख लेंगे, जो कि हमारी बिल्कुल परफेक्ट लेंथ आ गई है। अब हम अपने फंदों को घटा देंगे, दो का एक करके सारे फंदों को घटा देंगे। गाइस ये बन के बहुत सुंदर सा तैयार होता है मोबाइल फ़ोन। इसको हम किसी भी रूप में यूज कर सकते हैं। जैसे किसी को गिफ्ट देना हो तो उसमें भी बहुत अच्छा है, और अप कहीं भी जाना है तो अपने लिए भी आराम से लेके उसमें एक पेन, एक बैग, छोटा सा मिनी पॉकेट भी डाल सकते हैं इसके अंदर। इतना बड़ा है ये, आराम से लट लटकाने के लिए डोरी भी लगाई है इसमें। बहुत ही प्यारा सा बन के तैयार हो जाता है ये। इस तरह से अब हमने इसको सिलाई कर ली दोनों साइड से। इसका कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही प्यारा लग रहा है इसमें। अब हम इसकी एक डोरी बनाएंगे। डोरी हम बड़ी सी बनाएंगे, कंधे पर लटकाने वाली डोरी। इसको हम सीधा सीधा बनाएंगे। पांच फंदे डाले हैं हमने और सीधे सीधे बनाएंगे। और हम अपने फंदों को, सिलाई को पलटेंगे नहीं, केवल फंदों को खिसका देंगे दूसरी साइड। इस तरह से हमने फंदों को खिसका दिया, सिलाई को पलटा नहीं है। और उसी धागे से हम फिर सीधे सीधे फंदों को बनाएंगे। इस तरह से हमारी गोली, ये डोरी गोल गोल बनती जाएगी। इस तरह बहुत अच्छी डोरी बन के आ, बन के निकलती है इस, इस तरह से बनाते हुए हम। आ, लेकिन हमें इसके लिए इसी तरह की सिलाइयों की ज़रूरत होगी जो दोनों तरफ से नोक वाली हों। फिर खिसका लेंगे फंदों को, फिर बुन लेंगे सीधे सीधे। सिलाई को नहीं पलटेंगे हम, केवल फंदों को खिसकाएंगे इधर से उधर, इस तरह।
इस तरह से हम अपनी डोरी को जितनी हमें लेंथ चाहिए उतनी बना लेंगे। आप कंधे पर लटका के भी देख सकते हैं कितनी लेंथ आपको चाहिए होगी उस हिसाब से। ये हमने अपनी डोरी की लेंथ बना के तैयार कर ली। ये करीब सौ सेंटीमीटर काफ़ी होती है। अब हम इसको दोनों साइड से सिल लेंगे सुई धागे से। ये हमने दोनों साइड से सिल लिया और एक button भी लगा लिया इसमें इस तरह से। अब हम button के लिए डोरी बनाएंगे जो हम क्रोशिया की हेल्प से ही बना लेंगे। इस तरह के salai Yo se banaye की आ, मेरे पास रिकमेंडेड था कि salai Yo से हमें बना के दिखाओ, क्रोशिया से तो बहुत बने हुए हैं, तो मैंने ये salai Yo से बना के दिखाया है। इस तरह से हमारा button जहाँ तक आता है उस तरह नाप के हम उतनी ही डोरी बनाएंगे इसकी। और दूसरी साइड इस तरह से लग के हमारा बन के तैयार हो गया। बहुत ही प्यारा सा हमारा mobile bag बन के तैयार हुआ है। इसमें हम एक छोटा सा कॉइन पैसे वाला पर्स भी छोटा सा डाल सकते हैं, एक पेन डाल सकते हैं और एक ये मोबाइल आ जाएगा इस तरह से। कभी हमें बड़ा पर्स नहीं लेना है तो अकेले इसी पर्स से भी काम चल सकता है। इसी से इस तरह से हम आराम से इसको लटका के ले जा सकते हैं कहीं भी, और किसी को गिफ्ट में देना हो तो वो भी बहुत अच्छा आइटम है ये। Thank you, thank for watching.